ये है एपी लिवोज नेटवर्ड और आप देख रहे हैं आखर प्रहरी खबरों की परताल तरह तक डाक्टर नजीब अख्तर मैं सेंडिकेट का मेंबर हूँ मौलाना मजरूल हच अरभी एवों फारसी विश्व बिद्याले के बरतमान कुलपती प्रफेसर मुहमद कुर्टूस द्वारा विश्व बिद्याले में 2015 में की गई नियुक्ति को लेकर आस्तफल अभियर्तियों ने पत्ना उच्छ नियाले सिच्छा विभाग दता राजभ में एक परिवाद दायर किया है जिनमें अरोब लगाया गया कि यह नियुक्ति अवैद है वहीं सिंडिगेट मेंबर द्वारा कहा गया है कि नियुक्ति खुले विग्यापन के मादल से 40 से च्छतक और पदो पर नियुक्तियां की गई है हम उन्हों की तंखा रोक रहे हैं आएंदा उनकी तंखा नहीं देंगे और हम उनको हटाएंगे कारण क्या है वह कोई कारण नहीं है जबके यह सारी नुक्तियां जो है वह ओपन एट्विटिस्मेंट के जरिए की गई है और सारी परकिरिया इसमें रिटिन टेस्ट इंटर्व्यू प्रॉपर सेलेक्शन कमीथी के जरिए इलनों का चैन किया गया है जो अभी जो वीसी है प्रॉफसर कुदूस उन्होंने आदेश किया है कि उनको तंखार नहीं दी जाएगी ऐसे अब नियुक्तियां हुई थी चालिस लोगों की लेकिन अभी तीन लोग छोड़के जा चुके हैं 37 लोग हैं से राजभवन में हम लोगों ने सारी बातें बताई कि इन लोगों की बहालिया विदीवत हुई है और जब जिसवत बहालिया हुई थे उस वर असभल वैक्तियों ने पटना हाई कोट मानिय राजपाल और शिक्षव भाग का दरवाजा खटटाया था तो मानिय राजपाल न जस्टिस सदानन मुखरजी के अध्यक्ता में एक जांच टीम गठित की थी जस्टिस मुखरजी ने तमाम चीजों को बहुत ही गहन जांच के बाद अपना उस पर ये दिया जज्मेंट दिया कि ये सारी बहालियां आईस पर इन्वस्टी रूल्स हैं सिर्फ उस उनने असि धिया जो सरकार से मंजूर थी वो परशाखा पदादिकारी कि थी और ये सूंवस्टी ने असिस्टेंट की ठीजी तो पांच लोगों को राजभवन के निर्देश पर उसवत हटा दिया गया 35 लोगों को राजभवन ने उनकी नियुक्तियों को प्रॉपर ठराया और उनको एप्रूफ किया पांच लोग जिनको हटाया गया था वो मानने उचने आले गए और वहां से मानने उचने आले ने उनकी नियुक्ति को सही ठाराया ये कहा कि परशाखा पतादिकारी की जो पोस्ट है ये प्रणुनिती की पोस्ट है युवस्टी ने असिस्टेंट की जो भाली की है वो बिल्कुल सही की है इसलिए उनके वेतन को रोका नहीं जा सकता है उनको सही ठाराया शिक्षा भी भाग ने भी आज तक कभी उनकी नियुक्ति पर कोई प्रश्ण चिर्ण नहीं उठाया हमारे नए वाइस चांसलर आये तो उनको ये चाहिए था कि जिनकी सेलरी के मद में अगर सरकार से पैसा नहीं आ रहा है पैसा लाते युमवस्टी अब डिवलप कराते नए पोस्ट लाते नए डिपार्टमेंट्स खोलते बजाए इसके के जो लोग वहां पर काम कर रहे हैं उनकी रोजी रोटी